हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा दस के गणित का एक इम्पोर्टेंट चैप्टर त्रिकोणमिति का आप सभी को रिवीजन कराने वाले हैं। फ्रेंड्स, आप सभी को उन्हीं प्रश्नों को हल कराएंगे जो 2024 के बोर्ड के एग्ज़ाम में 100 परसेंटेज आने वाले सवालों को हल कराने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये इसका पार्ट वन है जिसमें हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को ही हल करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने पहला सवाल है जो कि आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में 2023 और 2022 के पेपर में ये आ चुका है। देखिए फ्रेंड्स, आपका सवाल क्या है, यदि कास थीटा बराबर चार बटा के पाँच तो sine theta cos theta plus tan square theta का मान ज्ञात कीजिए। फ्रेंड्स देखिए, इस प्रकार के सवाल को आपको बोर्ड के एग्जाम में हल कैसे करना है। पहले फ्रेंड्स आप यहाँ पे लिखिएगा हल, ठीक है, ब्लैक पेन से आप लिख लीजिएगा, ठीक है। लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स, आपको क्या करना रहेगा कि यहाँ पे जो मान दिया है, क्या दिया है आपका, कास थीटा दिया है, तो यहाँ पे लिखिए कास थीटा बराबर चार बटा के पाँच। अब फ्रेंड्स आपको कास थीटा का फार्मूला याद होना चाहिए। फ्रेंड्स यदि अभी तक आपको कास थीटा का फार्मूला, टेन थीटा या साइन थीटा का फार्मूला नहीं याद है तो आप प्लेलिस्ट में जाके पहले फार्मूला आप देख लीजिए। फ्रेंड्स आप इस फार्मूला से परिचित होंगे, लाल बटा के कक्का, ठीक है, लाल बटा के कक्का, इसी पे ये फार्मूला आप सभी को पूरा डिटेल में बताए हैं, आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है कि कास थीटा बराबर फार्मूला आपका क्या होता है, ठीक है, तो फार्मूला होता है आधार अपान कर्ण होता है। क्या होता है फ्रेंड्स, आधार बटा के कर्ण, और इसका मान क्या कास्ट कितना दिया, चार बटा के पाँच, ठीक है। यानी कि यहाँ पे आपका जो मान आया क्या आया, देखिए अंश में आधार लिखा है तो आधार का मान कितना हुआ आपका, आधार का मान हुआ चार, ठीक है। कर्ण कितना हुआ आपका, तो कर्ण देखेंगे फ्रेंड्स, कर्ण हुआ आपका पाँच। देखिए फ्रेंड्स इतना लिखने के बाद आपको जब भी किसी भी त्रिकोणमितीय अनुपात में मान ज्ञात करना होगा तो आपको तीन भुजाएं पता होना चाहिए, आधार, कर्ण और लंब पता होना चाहिए। तीनों भुजा आपको पता रहेगा तभी आप मान ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आपको देखिए तीनों भुजा ज्ञात करने के लिए एक फार्मूला होता है पाइथागोरस प्रमेय, ये याद होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे लिखिएगा पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है। अब देखिए पाइथागोरस प्रमेय होता क्या है फ्रेंड्स, तो चलिए यहाँ पे फार्मूला लिखते हैं। देखिए आपका फार्मूला होता है कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे मान रखिए, इसको हल करते हैं, ठीक है।
देखिए आपका कर्ण कितना है, पाँच है तो पाँच का स्क्वायर कर लीजिए। आधार कितना है, चार है तो चार का स्क्वायर कीजिए। लंब कितना है ज्ञात करना है तो लंब का स्क्वायर रहने दीजिए, ठीक है, हो गया। देखिए फ्रेंड्स पाँच का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा, पचास पच्चीस होगा। चार का स्क्वायर चार चौको सोलह प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है। अब फ्रेंड्स सोलह की जब पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पे होगा पच्चीस माइनस सोलह बराबर लंब का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। पच्चीस में से सोलह घटाएंगे कितना होगा फ्रेंड्स, नौ होगा। यहाँ पे होगा आपका लंब का स्क्वायर, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से आपको स्क्वायर हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, दोनों पक्षों का वर्ग लेना पड़ेगा, करणी लेना पड़ेगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा कि दोनों पक्षों का करणी लेने पर। देखिए फ्रेंड्स जब करणी लेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे करणी में नौ हो जाएगा, यहाँ पे करणी में क्या हो जाएगा, करणी में लंब हो जाएगा, लंब का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। नौ का वर्गमूल निकालेंगे तो कितना होगा, तीन, और लंब ये हो जाएगा लंब, ठीक है। लंब का स्क्वायर है तो बस स्क्वायर हट जाएगा, यानी कि आपका यहाँ पे लंब कितना पता चला, तीन, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए आपको क्या ज्ञात करना है तो आप पहले देख लीजिए ज्ञात क्या करना है। यहाँ पे देखिए सवाल में, सवाल में देखेंगे तो आपको साइन थीटा भी ज्ञात करना है, कॉस थीटा और प्लस टेन स्क्वायर, यानी पहले साइन थीटा का मान, कॉस थीटा का मान और टेन थीटा का मान ज्ञात कर लीजिए। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका साइन थीटा का मान, अरे सॉरी दोस्तों, कॉस थीटा का मान तो दिया है, आप साइन थीटा और टेन थीटा का मान निकालिए। चलिए यहाँ पे निकालते हैं, देखिए कैसे निकलेगा इसको भी बताते हैं आपको। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिखिएगा, आप निकालना है क्या चीज़, साइन, तो यहाँ पे लिखिएगा साइन थीटा बराबर, फार्मूला क्या होता है साइन थीटा का, तो ये होता है लंब बटा के कर्ण होता है। फार्मूला इसका क्या होता है, लंब बटा के कर्ण होता है। लंब का मान फ्रेंड्स कितना दिया है, तो लंब का मान आपका देखिए यहाँ पे तीन आया है, और कर्ण का मान कितना है फ्रेंड्स, देखिए कर्ण के जब पाँच रखे तो कर्ण का मान पाँच, यानी तीन बटा के पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब इसके अलावा फ्रेंड्स सवाल जो दिया उसमें टेन का भी मान ज्ञात करना है, तो टेन थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, तो टेन थीटा बराबर फार्मूला होता है लंब बटा के आधार होता है, क्या होता है, आधार। अब यहाँ देखिए लंब कितना है आपका, तीन है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए आधार के जब कितना है, चार है, तो यहाँ पे आप चार रख लीजिए, ठीक है। यानी साइन थीटा टेन थीटा पता चल गया। देखिए फ्रेंड्स आपको जो सवाल ज्ञात करना है, यहाँ पे आप सवाल पहले एक बार और देख लीजिए फ्रेंड्स, सवाल देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा ज्ञात क्या करना है। Sine theta cos theta plus tan square theta. अब इसको यहाँ पे सवाल को लिखते हैं, ठीक है। जब यहाँ पे सवाल को लिखेंगे तो देखिए कैसे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे साइन थीटा Into cos theta plus tan square theta, इसका मान ज्ञात करना है। अब फ्रेंड्स आपको करना क्या है कि यहाँ पे बस मान रख लीजिए इसका। साइन थीटा का मान कितना है, तीन बटा के पाँच, तो तीन बटा के पाँच रखिए, डॉट का मतलब होता है गुणा। कास थीटा का मान फ्रेंड्स अभी आपको बताया कितना सवाल में दिया है कि चार बटा के पाँच दिया है, तो चार बटा के पाँच यहाँ पर रख लीजिए, ठीक है। प्लस टेन थीटा का मान कितना है, तीन बटा के चार, तीन बटा के चार का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। यहाँ बराबर का चिन्ह दीजिए। देखिए यहाँ पे क्या होगा कि तीन का चार में गुणा करेंगे, यानी अंश का अंश में तीन चौक को बारह, पाँच के पाँच में करेंगे पचास पच्चीस, प्लस देखिए तीन का स्क्वायर कर तितली के नौ, चार के स्क्वायर चार चौक को सोलह, ठीक है। और फ्रेंड्स देखिए आपको क्या करना है कि 25 और 16 का एलसीएम निकालिएगा। क्या करेंगे फ्रेंड्स, 25 और 16 का एलसीएम निकालिएगा। तो 25 16 का देखिए एलसीएम निकालेंगे तो कितना होगा, 400 होगा। 25 16 का एलसीएम आपको निकालने आता होगा, निकाल लीजिएगा। देखिए आप क्या करें, किया जाता है कि 25 का भाग 400 में दीजिएगा, कितने बार में जाएगा, पच्चीस आठ है दो सौ, आठ बार में जाएगा ना, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए आठ बार में नहीं जाएगा, इसका 25 में इसका भाग दीजिएगा, ठीक है। जब भाग देंगे तो देखिए इस तरह भाग देके बताते हैं, समझ लीजिए पूरा बाकायदे फ्रेंड्स, तो फिर आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। इस तरह भाग देते हैं, देखिए भाग देंगे तो कितना होगा 400 में, देखिए पच्चीस से कहिए पच्चीस, पाँच होगा, चार में से दो गया तीन, एक पंद्रह होगा यहाँ से, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ। फ्रेंड्स जो ये सोलह आता है, देखिए इसका जब इसमें भाग देते हैं, इसके अंश में गुणा करते थे, यहाँ पे बारह का गुणा किया जाएगा, यानी सोलह में जो सोलह आया उसमें बारह का आप गुणा कर लीजिएगा, ठीक है। जब गुणा करेंगे फ्रेंड्स तो आपका आ जाएगा एक सौ बानवे, तो यहाँ पे लिखिएगा एक सौ बानवे प्लस। अब फ्रेंड्स क्या कीजिएगा, सोलह का भाग चार सौ में दीजिएगा, ठीक है। तो अब तो फ्रेंड्स भाग दे लेंगे, चलिए यहाँ पे देख के बता देते हैं आपको। सोलह का भाग चार सौ में दीजिएगा, तो देखिए सोलह दूना क्या बत्तीस, यहाँ आठ हो जाएगा, कट जाएगा, सोलह पच्चीस अस्सी कट जाएगा ना। अब ये सोलह कितना है पच्चीस, अब इस पच्चीस का गुणा किसमें करना है, नौ में, तो पच्चीस नवा कितना होता है दो सौ पच्चीस। फ्रेंड्स आपको भिन्न का जोड़ घटाना आता होगा ना, उसी प्रकार से इसको हल करना है। अब फ्रेंड्स देखिए एक सौ बानवे दो सौ पच्चीस आपस में जोड़ लीजिए तो कितना होगा आपका चार सौ सत्रह बटा के चार सौ, ठीक है। और ये चार सौ सत्रह बटा के चार सौ जो आ रहा है फ्रेंड्स, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इतना ही पे आपको इसको छोड़ देना, यही क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आपका आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स बोर्ड के एग्जाम में फ्रेंड्स इसी प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन को आपको कराते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका दूसरा नंबर का सवाल है और ये भी प्रश्न आपके 2023 के पेपर में आ चुका है। देखिए फ्रेंड्स सवाल क्या है आपका, त्रिभुज पी क्यू आर में कोण क्यू बराबर नब्बे अंश, यदि टेन पी बराबर एक बटे कड़ी में तीन हो तो sine P cos R plus cos P sine R का मान ज्ञात कीजिए। देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जब इसको ध्यान देंगे तो पहले देखिए टेन पी बराबर कितना दिया था, पहले यहाँ पे तो आप हल लिखिएगा। हल लिखने के बाद फ्रेंड्स पहले लिखिएगा टेन पी, ठीक है, क्या है टेन पी बराबर कितना, एक बटा के करड़ी में तीन। फ्रेंड्स अभी आपको बताएं इस सवाल को लगाने का तरीका। देखिए आप यहाँ पे लिखिएगा टेन पी बराबर फार्मूला क्या होता है आपका, तो लंब बटा के आधार होता है, लंब बटा के आधार लिखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे टेन पी का मान कितना है, एक बटा कड़ी में तीन दिया है। यहाँ पे लंब का मान कितना है फ्रेंड्स, यहाँ से जब लंब को देखेंगे तो एक हुआ, आधार कितना हुआ आपका, आधार जब हुआ आपका कड़ी में तीन हो गया, ठीक है। अब इतना करने के बाद फ्रेंड्स आपको पाइथागोरस प्रमेय लगाना पड़ेगा, ठीक है, इसलिए कि तीनों भुजा आपको पता होना चाहिए। जब भी ऐसा सवाल देगा तो आपको तीन भुजा पता होना चाहिए। तो चलिए पाइथागोरस प्रमेय निकालते हैं। देखिए फ्रेंड्स जब पाइथागोरस प्रमेय निकालेंगे तो चलिए यहीं पे निकाल देते हैं। यहाँ पे लिखिएगा पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय लिखेंगे तो यहाँ पे इसका फार्मूला तो लिखना ही पड़ेगा। चलिए फार्मूला लिख देते हैं। यहाँ पे लिखेंगे आपका कर्ण का स्क्वायर, फार्मूला देखिए एक ही फार्मूला है, ठीक है, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये हो गया इसका फार्मूला, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इसका मान रख लेते हैं। देखिए यहाँ कर्ण तो पता नहीं है तो यहाँ पे कर्ण का स्क्वायर रहने दीजिए। आधार कितना पता है तो कर्ण में तीन का स्क्वायर कर लीजिए, लंब कितना है एक का स्क्वायर। देखिए कर्ण तीन का करेंगे तीन हो जाएगा, एक का स्क्वायर एक हो जाएगा। यहाँ पे हुआ कर्ण का स्क्वायर, यहाँ पे कर्ण का स्क्वायर बराबर तीन है कितना हो जाएगा चार। फ्रेंड्स देखिए अभी आपको बताएंगे जब यहाँ पे स्क्वायर होगा, स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का कर्ण लेंगे। चलिए कर्ण ले लेते हैं, तो कर्ण का स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पे कर्ण में कितना हो जाएगा चार होगा, तो कर्ण बराबर कितना हो जाएगा दो हो जाएगा। कर्ण का मान पता चल गया दो। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ से आपको कर्ण का मान पता चल गया दो। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए कि इस सवाल को थोड़ा ध्यान दीजिएगा ना, इस ये सवाल थोड़ा सा उस सवाल से अलग है। देखिए क्या है कि यहाँ पे साइन पी दिया है, फिर आर दिया है, यानी कि कोण आर का भी पता होना चाहिए। देखिए अब इस सवाल को आपको त्रिभुज बना के लगा लगाना पड़ेगा। देखिए कैसे ये लगेगा। देखिए फ्रेंड जब यहाँ पे त्रिभुज बनाएंगे ना तो त्रिभुज यहाँ पे बनाएंगे, देखिए त्रिभुज बनाते हैं, ठीक है, ये त्रिभुज हो गया। यहाँ पे कोण क्या है नब्बे दिया है ना, तो यहाँ पे पहले क्यू ले लीजिए, क्यू को लेने के बाद यहाँ पे पी ले लीजिए, यहाँ पे आर ले लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको पहले पी के हिसाब से निकालते हैं। देखिए पी है तो पी इस कोण को लेते हैं। यहाँ पे आपका ये कोण है तो कोण के सामने वाला भुजा क्या होता है फ्रेंड्स, लंब होता है, तो लंब कितना आया आपका एक्स, इसके सामने वाला भुजा क्या होगा एक, आधार कितना हुआ ये जिस पे बना होता है कड़ी में तीन, ये हो जाएगा आपका कर्ण, ठीक है। इतना बना लिए, देखिए इतना बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बनाने के बाद आपको क्या करना है, ऐसे लिख लेंगे, एक लंब ये हो गया, आधार ये कड़ ये। अब लिखने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपको जो सवाल है इस सवाल में देखिए फ्रेंड्स, अब जब देखेंगे तो यहाँ पी के हिसाब से साइन पी ज्ञात होना चाहिए और कास पी, तो इन दोनों का मान पहले साइन पी और कास पी का ज्ञात करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे साइन पी और कास पी लिखिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जब लिखेंगे तो साइन पी का मान ज्ञात करना है, इसके अलावा पहले कास पी का मान ज्ञात करना है। देखिए फ्रेंड्स, साइन पी बराबर फार्मूला हो, मतलब साइन का फार्मूला होता है लंब बटा के कर्ण। जब इस त्रिभुज में देखेंगे फ्रेंड्स, लंब क्या है आपका आर क्यू है, तो यहाँ पे आर क्यू रखिएगा, और कर्ण क्या है आपका आर पी है तो आर पी रख लीजिएगा, ठीक है, आर पी है तो आर पी रख लीजिएगा। अब इसका मान रख लीजिए। देखिए आर क्यू का मान कितना है फ्रेंड्स, एक, आर पी का मान कितना है दो, तो दो रख लीजिए। इसी प्रकार यहाँ पे देखिए कास पी बराबर फार्मूला क्या होता है आपका, तो कास पी बराबर देखेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ से आपका हो जाएगा आधार बटा के कर्ण, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिख भी लीजिए। देखिए ये क्या है आपका लंब है ना, यहाँ पे लंब लिख लीजिए, और ये क्या है आपका आधार है तो आधार लिख लीजिए, ठीक है। ये क्या हो जाएगा कर्ण है तो कर्ण लिख लीजिए, ठीक है, जिससे आपको लिखने में और आसानी होगा। नहीं भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लिख लेंगे तो आपको लिखने में यहाँ पे आसानी होगा। देखिए आधार क्या है, क्यू पी है, ठीक है। कर्ण क्या है आपका आर पी है तो आर पी लिख लीजिए। इसका मान लिखिए क्यू पी का मान कितना है, कर्ण में तीन है तो यहाँ पे कर्ण में तीन रख लीजिए। आर पी का मान कितना है, देखिए आर पी का मान दो है तो दो रख लीजिए, ठीक है। क्यू पी का मान देखिए यहाँ पे क्यू पी का मान रख लीजिए, यहाँ पे आर पी का मान रख लीजिए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इसके अलावा चलिए सवाल को और देखते हैं। सवाल को एकदम ध्यान से समझिए फ्रेंड्स। यहाँ पे अब आपको क्या करना है, कास आर और साइन आर का मान ज्ञात करना है। देखिए अब इसको कैसे ज्ञात करेंगे, तो इसके लिए आपको एक अलग से त्रिभुज और बनाना पड़ेगा, यानी इसी त्रिभुज को बनाएंगे, बस आपको अंतर क्या है उसको समझिए खाली। देखिए एकदम सेम टू सेम यही त्रिभुज बनाएंगे। यहाँ पे आर है तो आर रखिए, यहाँ पे क्यू है तो क्यू रख लीजिए, यहाँ पे पी है तो पी रख लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक है, यहाँ पे कड़ी में तीन है, यहाँ पे दो है तो दो रख लीजिए। बस आपको क्या ज्ञात करना है यहाँ पे लिख दीजिए, कास आर ज्ञात करना है। इसके बाद क्या ज्ञात करना है फ्रेंड्स, साइन आर ज्ञात करना है। बस इसी चीज़ को ध्यान देना है, ठीक है। यानी कास आर और साइन आर ज्ञात करना है ना। अब देखिए फ्रेंड्स, यानी आर के हिसाब से देखिए, आपको आर के हिसाब से देखिए, इसके सामने वाला भुजा आपको समझा रहे थे, इसके सामने वाला भुजा क्या हो जाता है, अब ये लंब हो जाता है, क्या हो जाता है, लंब हो जाता है। ये भुजा क्या होगा, हमेशा कर्ण ही रहेगा, और जो ये है आपका क्या हो जाएगा, आधार हो जाएगा। देखिए बस यही चेंजिंग होता है फ्रेंड्स, जब दो कोण अलग अलग दिया जाता है। देखिए यहाँ साइन पी कास पी, यानी पी के हिसाब से ज्ञात किए हैं, यहाँ पे किसके हिसाब से, आर के हिसाब से। अब देखिए फार्मूला तो यही रहेगा, फार्मूला में कोई चेंजिंग नहीं है। आपका कास आर बराबर फार्मूला है तो आधार बटा के कर्ण ही होगा। फार्मूला क्या होगा, आधार बटा के कर्ण होगा। यहाँ पे देखेंगे फ्रेंड्स तो आपका आधार कितना है, तो आधार देखिए आपका आर क्यू है तो आर क्यू रख लीजिए। कर्ण कितना है, क्यू पी है तो क्यू पी रख लीजिए, क्यू पी क्या आर पी है ना तो आर पी रखिए, यहाँ पे आर पी। आर क्यू का मान कितना है फ्रेंड्स, देखिए आर क्यू का मान एक है तो एक कर लीजिए। आर पी का मान कितना है फ्रेंड्स, दो है तो दो कर लीजिए, हो गया, ठीक है। इसी तरह साइन आर, तो इसका फार्मूला लंब बटा के क्या होता है, लंब बटा के कर्ण होता है फार्मूला, ठीक है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स लंब क्या है आपका, लंब है क्यू पी, तो क्यू पी की है। कर्ण क्या है आपका, आर पी है तो आर पी कर लीजिए। और इसका मान कितना, देखिए क्यू पी का मान दिया कर्ण में तीन, आर पी का मान दिया है आपका दो, ठीक है। इस तरह इसको मान को ज्ञात किया जाता है। अब ज्ञात करने के बाद देखिए फ्रेंड्स किसका मान आपको ज्ञात करना है, यहाँ पे ज्ञात करना है sine P cos R plus cos P sine R. चलिए इसको यहाँ पे लिखते हैं और फिर इसके मान को रख लेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे जब इसके रखते हैं, देखिए क्या ज्ञात करना है आपको, sine P into cos R plus cos P into sine R, इसी का मान ज्ञात करना। अब यहाँ पे सिर्फ मान रख लीजिए, चलिए रखते हैं। देखिए साइन पी का देखेंगे तो कितना दिया, एक बटा के दो, इंटू का मतलब होता है गुणा। कास आर का देखेंगे तो कास आर यहाँ पे लिखा है, इसका मान कितना दिया, एक बटा के दो, तो एक बटा के दो रख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे देख लीजिए कास आर का मान कितना दिया, एक बटा के दो, तो यहाँ पे एक बटा के दो रखेंगे plus cos P, cos P का मान कितना है, करड़ी में तीन बटा के दो, इंटू का मतलब गुणा, साइन आर का मान करड़ी में तीन बटा के दो कर लीजिए, ठीक है, हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है आपको, पहले गुणा एक का एक में करेंगे एक हो जाएगा, दो का दो में करेंगे दो दूना के चार प्लस कड़ी तीन, कड़ी तीन का करेंगे तो तीन हो जाएगा, कड़ी हट जाता है दो दूना के चार, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए आपको क्या करना है, इसमें एक और तीन क्या होगा, जोड़ेंगे ना, एक तीन कितना हो जाएगा, एक और तीन को जोड़ेंगे तीन एक चार हो जाएगा, और ये हार है तो चार हो जाएगा, चार का चार में भाग देंगे तो कितना होगा एक। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आपका कितना आएगा, एक आएगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार के सवाल को आपको जैसे तरीका बताएं कि इसमें दो त्रिभुज बनाना है, उस त्रिभुज को बना के आपको इस प्रकार से इस सवाल को हल करना है। समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अब अगले सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका तीसरा नंबर का सवाल है, देखिए ये आपका डिफरेंट सवाल है, ठीक है। ये भी आपको जो तरीका बता उसी तरीका पे ये सवाल लगेगा। है क्या सवाल में, यदि तीन काट ए बराबर चार हो तो जांच कीजिए कि one minus tan square A upon one plus tan square A बराबर cos square A minus sine square A, यानी ये दोनों पक्ष आपस में बराबर है या नहीं है, यही पूछ रहा है। देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे, पहले यहाँ पे लिखेंगे हल, तरीका वही है फ्रेंड्स, पहले कितना लिखा है उसको लिखिए। देखिए लिखा है कि तीन काट ए बराबर कितना चार, तो यहाँ पे पहले क्या कीजिए कि काट ए बराबर कितना हो जाएगा, देखिए काट ए, देखिए फ्रेंड्स थ्री काट मतलब यहाँ पे इसका मतलब गुणा, इसको पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा चार बटा के तीन हो जाएगा, ठीक है। अब पहले यहाँ पे काट ए का फार्मूला लिखिए। देखिए फ्रेंड्स जब काट ए का फार्मूला लिखेंगे तो फार्मूला क्या होता है, ठीक है, ये आपका इसका उल्टा होता है, टेन का उल्टा फार्मूला होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा लंब बटा के लंब बटा के नहीं, आधार बटा के लंब होगा, इसका उल्टा होता है ना, आधार बटा के लंब हो जाएगा, ठीक है। टेन का क्या होता है, उल्टा फार्मूला होता है, टेन का उल्टा काट होता है, तो टेन का फार्मूला जो होता है उसका अपोजिट लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपका आधार कितना दिया है, मतलब ये काट ए का मान कितना है, चार बटा के तीन, तो यहाँ पे चार बटा के तीन लिखिएगा। अब चार बटा के तीन लिखने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपको क्या करना है, देखिए आपको क्या करना है, देखिए अभी बताए थे कि आपका अंश में आधार, आधार का मान कितना हो गया आपका, आधार आ गया आपका चार, ठीक है, और लंब कितना हो जाएगा आपका, लंब हो जाएगा आपका तीन। और फ्रेंड्स देखिए यहाँ दो भुजा पता है, तीसरी भुजा पता ही नहीं है, तो उसको ज्ञात करना पड़ेगा। तो पहले तीसरी भुजा ज्ञात करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पाइथागोरस प्रमेय लगाना पड़ेगा। चलिए पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं, फिर इसको ज्ञात करते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय लगाइएगा, यहाँ पे पाइथागोरस, पाइथागोरस, फ्रेंड्स आप वीडियो को बस लास्ट तक देखा कीजिए, ठीक है, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में फ्रेंड्स आपको गारंटी देते हैं कि यदि सत्तर नंबर का पेपर होने वाला है तो आपको सत्तर में सत्तर नंबर पूरा मिलेगा, ठीक है। इसलिए कि आपको पूरा एकदम मैथ पढ़ाने वाले हैं। कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर हो जाएगा, क्या होगा ये, लंब का स्क्वायर होगा, ठीक है। अब यहाँ पे बस मान रख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स यहाँ तक कर्ण पता नहीं है, यहाँ पे कर्ण का स्क्वायर रहने दीजिए, अभी ज्ञात किए थे फ्रेंड्स, आपको समझ में आ गया होगा। आधार कितना है चार, चार का स्क्वायर प्लस लंब कितना है तीन, तो तीन का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए कर्ण का स्क्वायर बराबर चार का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आप कर्ण का स्क्वायर बराबर सोलह नौ कितना हो जाएगा, तो पच्चीस होगा, ठीक है। यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए फ्रेंड्स क्या करते हैं आप, दोनों पक्षों का कर्ण ही लेंगे, तो यहाँ पर कर्ण ले लीजिए, यहाँ पर कर्ण ले लीजिए, ठीक है। देखिए कर्ण बराबर कितना हो जाता है यहाँ पे, पच्चीस का वर्गमूल पाँच, यानी आपको कर्ण भी पता चल गया, आपका कर्ण कितना आ गया पाँच कर्ण, और यहाँ से आपको लंब पता, आधार पता है और लंब पता भी है। तो चलिए इसको यहाँ पे लिख लेते हैं, जिससे आपको देखिए यहाँ पे आपको क्या पता, आधार भी पता हो गया है, आधार कितना है चार, तो लिख लेते हैं चार, और लंब कितना है आपका, लंब तीन है तो तीन, ठीक है। यहाँ पे लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, ठीक है। अब देखिए सवाल में ज्ञात क्या करना है उसको पहले ज्ञात कर लेते हैं। आपको टेन ए का मान पता होना चाहिए, कास और साइन में तीनों मान ज्ञात करना है। तो चलिए यहाँ पे ज्ञात करते हैं तीनों, फिर इसके बाद सवाल लिखेंगे, फिर उसके बाद लगाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपको जो निकालना है, यहाँ पे निकालना है साइन ए, साइन ए। तो देखिए साइन का फार्मूला क्या होता है फ्रेंड्स, तो आपको पता होगा लंब बटा के क्या होता है, कर्ण होता है, ठीक है। अब देखिए लंब कितना है आपका, तो लंब तीन है, कर्ण कितना है पाँच है, तो पाँच कर लीजिए, साइन ए का मान पता चल गया। इसके बाद आपको कास ए भी ज्ञात करना है, तो कास ए वाला फार्मूला क्या है आप, तो आधार बटा के कर्ण, यहाँ पे आधार कितना चार है तो चार रखिए, कर्ण कितना है, कर्ण पाँच है तो पाँच रख लीजिए, ठीक है, समझ में आ गया। इसके अलावा सवाल में टेन का भी दिया है तो टेन ए ज्ञात कर लीजिए। टेन ए बराबर क्या होता है, लंब बटा के आधार हो, लंब बटा के आधार होता है, यहाँ पर रख लीजिए लंब बटा के आधार। लंब का मान कितना है, तीन है तो तीन कर लीजिए, आधार कितना है चार है तो चार कर लीजिए। बस इस मान को रख के हल करना है आपको। चलिए सवाल एक बार फिर देखते हैं और सवाल को यहाँ पे लिखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपका सवाल यहाँ पे जब ध्यान से देखेंगे तो सवाल क्या है आपका, ये है ना, इस सवाल को चलिए यहाँ पे लिखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सवाल को जब यहाँ पे लिखेंगे और फिर इसके बाद इसको हल करते हैं। आपका सवाल क्या है कि one minus tan square A upon one plus tan square A बराबर cos square A minus sine square A. इसी को सिद्ध करना है कि दोनों पक्ष आपका आपस में बराबर है या नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे मान रखते हैं और मान रख के हल करते हैं इसको। देखिए एक माइनस टेन ए का मान कितना है, तीन बटा के चार, तो तीन बटा के चार का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है, अपान वन प्लस टेन ए का मान कितना है, तो टेन ए का मान तीन बटा के चार है, तो तीन बटा के चार का स्क्वायर कर लीजिए, बराबर कास ए का मान कितना है, तो चार बटा के पाँच है, तो चार बटा के पाँच का स्क्वायर कीजिए, माइनस साइन ए का मान कितना है, तीन बटा के पाँच, तो तीन बटा के पाँच का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। अब इसी को हल करना फ्रेंड्स, देखिए आपको पूरा हल करके बता देते हैं सवाल को। देखिए एक माइनस ये करेंगे तितली के नौ और चार के स्क्वायर चार चौको सोलह अपान एक बटा के तितली के नौ चार चौको सोलह, ठीक है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए चार के स्क्वायर चार चौको सोलह पचास पच्चीस माइनस तीन का स्क्वायर तितली के नौ पचास पच्चीस, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए इस सवाल को आपको हल करना है, कैसे हल करते हैं, ठीक है, यहाँ पे देखते रहिए आप। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जब हर में कुछ नहीं तो इस सोलह के यहाँ पे गुणा कर लीजिए, सोलह माइनस नौ बटा कितना होगा आपका, सोलह होगा, इसके बटा में कितना है, चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए इसी तरह सोलह के एक में करेंगे, सोलह प्लस नौ बटा के कितना हो जाएगा, सोलह, यहाँ पे सोलह, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए आपका स्पेस कम होने की वजह से यहाँ पे सवाल को लगा लेते हैं ना, ठीक है। देखिए यहाँ पे सवाल को लगाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स इसको भी हल कर लेते हैं। ये बताइएगा हर बराबर सोलह में से नौ घटा दीजिए तो कितना हो जाएगा, सात बटा के पच्चीस, ठीक है। इसको भी हल करने के बाद सात बटा के पच्चीस ही आना चाहिए। चलिए इसी को हल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स जब इसको हल करेंगे ना, देखिए हल करके बताते हैं, सोलह में से नौ घटाएंगे सात बटा कितना हो जाएगा सोलह अपान, ठीक है, सोलह नौ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा पच्चीस बटा के सोलह बराबर, ये कितना आया था सात बटा के पच्चीस आया था, सात बटा के पच्चीस लिख लीजिए, ठीक है। अब देखिए जब बटा के बटा होता है तो कैसे क्या करते हैं, सात बटा के सोलह, यहाँ गुणा का चिन्ह बताया गया तो ये पलट जाता है, यानी सोलह बटा कितना हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा, बराबर सात बटा के पच्चीस। देखिए सोलह से सोलह आपका कट जाएगा तो बचेगा कितना, सात बटा के पच्चीस, और बराबर कितना आया, सात बटा के पच्चीस। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स दोनों पक्ष आपका बराबर आया कि नहीं आया। जब दोनों पक्ष बराबर आ जाएगा तो लास्ट में आप लिख दीजिएगा कि लेफ्ट हैंड साइड बराबर लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपके तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं। ठीक है, आप इन तीनों क्वेश्चन को कर लेते हैं तो आपको इस फार्मूला से यदि आपके पेपर में कोई भी सवाल आता है तो आप आसानी से सभी सवालों को आप हल कर सकते हैं। ठीक है, आप आसानी से हल कर लेंगे। ठीक है, आपका कुछ समय के बाद पार्ट टू अपलोड करेंगे त्रिकोणमिति का, जिसमें आप सभी को अगले चैप्टर का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं। आपको फ्रेंड्स बता दें कि पूरा जितने भी मैथ है उस मैथ का पूरा एकदम रिवीजन कराने वाले, चैप्टर वाइज कराने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के पास अधिक से अधिक शेयर करें।